हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत gs aajtak में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने बिहार दरोगा परीक्षा 26 दिसंबर को दिया है और पीटी परीक्षा देने के बाद अब तक आपने अपने प्रश्नों का मिलान भी कर लिया होगा कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। बिहार दरोगा परीक्षा पीटी परीक्षा से संबंधित बहुत सारे कट ऑफ आपने देखे होंगे, लेकिन आज मैं जो कट ऑफ बताने जा रहा हूं वो लगभग सटीकता के निकट होगा। मतलब पोल के आधार पर इस कट ऑफ को तैयार किया गया है और ये पोल में आप ही लोग भाग लिए हैं, ठीक है, जिसके आधार पर मैं एक अनुमानतः कट ऑफ के नज़दीक पहुंचने का प्रयास करूंगा। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि अपने दोस्तों को भी इस वीडियो का लाभ मिले। तो दोस्तों, कट ऑफ के सही अनुमान के लिए मैंने दो पोल जनरेट किया था, जिसमें मैंने पहले पोल में पूछा था कि बिहार दरोगा पीटी परीक्षा में आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। एग्जैक्ट कट ऑफ के लिए आपको सही मार्क्स शेयर करना है, ठीक है, निगेटिव काट कर आपके कितने प्रश्न सही हो रहा है, ये मैंने पूछा था पहले प्रश्न में, जिसका उत्तर आप लोगों ने दिया है और भारी संख्या में स्टूडेंट, लगभग 1400 स्टूडेंट्स ने इसमें भाग लिया है, इसलिए ये काफ़ी सटीकता के नज़दीक भी लगता है। तो 13% ऐसे छात्र हैं जिन्होंने बताया कि मेरा प्रश्न जो है वो 68 से अधिक सही हो रहा है। वहीं 11% लोगों ने यह बताया कि 65 से 68 के बीच उनका सही हो रहा है। वहीं 19% लोगों ने बताया कि 60 से 64 के बीच उनका सही हो रहा है। वहीं पे ज़्यादातर और सबसे ज़्यादा लोगों ने ये बताया कि उनका प्रश्न 50 से 60 के बीच सही हो रहा है, ये 42% लोग हैं और 50 से नीचे वाले लोग हो गए 16%। मतलब इससे स्पष्ट है कि आप अच्छी तरह देख रहे हैं कि 13 और अगर हम लोग मिला दे ये दोनों को, ऊपर वाले दोनों को मिला दे, तो आप देख रहे हैं कि 65 प्लस करने वालों की संख्या जो है वो हो जाता है लगभग 24%, ठीक है। 65 प्लस करने वालों की संख्या 24 प्लस, अगर 60 में मिला देंगे, अगर 60 प्लस कर देंगे तो 60 प्लस लोगों की संख्या जो होता है लगभग 43% हो जाता है, ठीक है। तो ज़्यादातर देखेंगे तो 60 प्लस लोगों को 43% लोगों ने 60 से अधिक प्रश्नों को सही किया है निगेटिव के बाद, ठीक है, निगेटिव काटने के बाद 60 से अधिक प्रश्नों को उन्होंने सही किया है। तो एक एनालिसिस है। दूसरा एनालिसिस के हम ओर बढ़ते हैं। दूसरा एनालिसिस में मैंने दूसरे प्रश्न में पूछा था कि आपके अनुसार बिहार दरोगा पीटी परीक्षा के जनरल कैटेगरी का कट ऑफ कितना जा सकता है। ये मैंने आप ही से पूछा था कि एक अनुमान बताइए कि जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स का कट ऑफ क्या जाएगा। तो लगभग 38% लोगों ने ये बताया कि कट ऑफ जो है वो 65 से 68 के बीच जाएगा। वहीं पे साठ से चौंसठ के बीच 26 परसेंट लोगों ने बताया कि 60 से चौंसठ के बीच कट ऑफ जाएगा। वहीं 55 से अगर उनसठ की बात करें तो 20 परसेंट लोगों ने बताया कि 55 से उनसठ जाएगा। वहीं 50 और 50 से चौवन के बीच 10 परसेंट लोग ही मात्र बताए और 50 से कम जो है मात्र 7 परसेंट लोग ही शेयर कर पाए हैं। तो इस प्रकार से देखा जाए तो यहाँ भी मेजोरिटी जो कट ऑफ का है जनरल कैटेगरी का वो पैंसठ से अड़सठ है, ठीक है। जो इतना प्रश्न सही किए होंगे इनका ये कट ऑफ है। तो ये हमारा पोल था जिसको जिसमें इस पोल में 1500 प्लस स्टूडेंट्स ने भाग लिया था और पिछले वाले पोल में 1400 प्लस स्टूडेंट्स भाग लिया था। अब हम लोग इसका एनालिसिस करते हैं कि आखिरकार कट ऑफ एग्जैक्ट क्या जा सकता है और कितना रिजल्ट हो सकता है। तो कट ऑफ को जानने से पहले मैं दोस्तों आप लोगों को यह बता दूं कि बिहार दरोगा पीटी परीक्षा मेंस परीक्षा के लिए, बिहार दरोगा मेंस परीक्षा के लिए Homework Series और Test Series बहुत जल्द हमारे मोबाइल ऐप पर प्रारंभ होने जा रहा है। और इस दोनों कोर्स के साथ एनरोल होने के लिए, ज्वाइन करने के लिए आपको GS AAJTAK का मोबाइल ऐप डाउनलोड करना होगा। ये मोबाइल ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दिया हुआ है, वहां से भी आप डाउनलोड करके इसके इस कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। साथ साथ आप लोग के डिमांड पर मैं एक फाउंडेशन कोर्स भी इसके लिए ला रहा हूं, जिसमें वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा। साथ साथ आपको वीडियो का पीडीएफ भी उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। तो आज ही आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हो वहां से। और इस कोर्स के साथ जुड़ने के लिए और अपडेट्स रहने के लिए बहुत ज़रूरी है कि मोबाइल ऐप आपके पास होना चाहिए ताकि आप अपडेट रहें और इस कोर्स के साथ अपने एनरोलमेंट को कर सकें, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग एनालिसिस करते हैं कट ऑफ का कि कट ऑफ क्या जाने वाला है। तो जैसा कि आप लोग को मालूम है कि पोल आपने देख लिया कि क्या पोल है। अब सीटों की बात करते हैं तो सीटों की संख्या जो है वो बाईस सौ तेरह है और बीस गुना रिजल्ट आप लोग को मालूम है कि पीटी परीक्षा का रिजल्ट बीस गुना आता है, तो बीस गुना से लगभग ये पैंतालीस हजार रिजल्ट होगा, ठीक है, पैंतालीस हजार रिजल्ट होगा। तो पिछले बार पिछले एग्जाम में आपने देखा था कि पचास हजार प्लस रिजल्ट था, तो कट ऑफ जो था वो एक सौ बत्तीस के आसपास में था, एक सौ बत्तीस प्लस था, ठीक है। लेकिन पिछले बार की अपेक्षा इस बार प्रश्नों की का जो क्वालिटी था वो प्रश्न जो था वो टफ था, ठीक है, प्रश्न टफ था। तो डेफिनेट रूप से टफ जब प्रश्न पूछेंगे तो कट ऑफ क्या होगा, कट ऑफ नीचे जाएगा, कट ऑफ डाउन होगा। तो इस बार दोनों पालियों में प्रश्न जो थे वो लगभग एक जैसे थे और टफ प्रश्न पूछे गए थे। काफ़ी स्टूडेंट्स को घूमना पड़ा है। साथ साथ आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि कट ये जो प्रश्न जो था वो आउट ऑफ सिलेबस भी कहा जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे इधर उधर से प्रश्न पूछे गए थे। तो ये मतलब आयोग तो बहुत बड़ी मतलब धोखाधड़ी की है स्टूडेंट्स के साथ। खैर कोई बात नहीं, आप जो एग्जाम दिए हैं उसी के आधार पर आपका रिजल्ट भी बनेगा, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग को मालूम है कि छः लाख स्टूडेंट्स इसमें अपीयर होंगे, ठीक है, और रिजल्ट आएगा आपका कितना, छः लाख स्टूडेंट्स अपीयर होंगे, रिजल्ट आएगा आपका पैंतालीस हज़ार। अगर छः लाख का पैंतालीस हज़ार निकाले तो ये सात दशमलव पाँच प्रतिशत होता है, ठीक है, साढ़े सात प्रतिशत होता है, मतलब साढ़े सात प्रतिशत लोग पीटी क्वालिफाई करेंगे और ये मेंस के लिए जाएंगे, ठीक है, पीटी क्वालिफाई करेंगे और मेंस के लिए जाएंगे। तो अगर आप देखेंगे हमारे पोल को तो स्पष्ट हो जाएगा कि अब कट ऑफ क्या जाएगा। अब एनालिसिस आपने देख लिया है तो कट ऑफ क्या जाएगा आप सोच सकते हैं। अगर मैंने पहले ही ये बता दिया था कि इन तीनों को जोड़ेंगे तो लगभग तैंतालीस परसेंट और आपके रिजल्ट आ रहा है साढ़े सात परसेंट। तो अगर इस अनुमान को देखा जाए तो उसके हिसाब से जो मैंने अब कट ऑफ की ओर बढ़ा है और कट ऑफ जो तैयार किया है वो आपके सामने है। जनरल कैटेगरी में कट ऑफ जो है एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस के आसपास में मेल लोगों का और फीमेल लोगों का बेरासी से छियासी के आसपास में, मतलब इतना है कि जो लोग साठ प्लस कर लिए हैं उनको मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए। कट ऑफ साठ से नीचे कभी नहीं जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। कट ऑफ साठ परसेंट से नीचे कभी भी जाने की उम्मीद नहीं है, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी में जो लोग एक सौ बीस से एक सौ, एक सौ पच्चीस प्रश्न कर लिए हैं उनका रिजल्ट हो जाएगा, उनको मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए, ठीक है। साठ प्लस वाले को मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए। अगर सपोज कीजिए, मैं आपको पहले बता दे रहा हूं कि ये जो मैंने कट ऑफ तैयार किया है एक अनुमान है, आपके कट ऑफ में दो मार्क्स का प्लस माइनस हो भी सकता है, ठीक है। कट ऑफ में दो माइन दो प्रश्न का दो मार्क्स का प्लस माइनस हो सकता है, मतलब दो प्रश्न बढ़ सकते हैं या दो प्रश्न घट सकते हैं, इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। तो फीमेल कैटेगरी में बिरासी से छियासी है। वहीं पे अगर बात करें ईडब्ल्यूएस का, तो ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ जाने का अनुमान है वो एक सौ बीस से एक सौ दस है और फीमेल का साठ से बासठ है। बीसी कैटेगरी के लिए एक सौ पंद्रह से बीस है और बीसी कैटेगरी के लिए एक सौ पंद्रह से बीस है और बीसी फीमेल के लिए पैंसठ से सत्तर है। हालांकि मैं आपको यह भी बता दूं कि इससे पहले भी मैंने एक कट ऑफ से संबंधित वीडियो डाला था, ठीक है, जिसको आप लोगों ने अच्छी तरह सराहा भी है और उसमें मैंने कट ऑफ जो है वो एक सौ तीस प्लस बताया था, ठीक है। तो एक सौ तीस प्लस बताया था, हालांकि वो प्रारंभिक अनुमान थे, ये पोल के आधार पर लगाया गया अनुमान है, ठीक है। ये जो थे वो प्रारंभिक अनुमान थे, जो स्टूडेंट्स निकले और जो फीडबैक दिए उसके आधार पर ये अनुमान लगाया गया था। लेकिन अब परीक्षा के दो दिन बीत चुके हैं और दो दिन बीतने के बाद जो पोल जनरेट किया गया था उस पोल का जो रिजल्ट है उस पोल के रिजल्ट के आधार पर मैं आप लोगों से ये बता रहा हूँ कि आपका रिजल्ट साठ प्लस जो लोग कर लिए हैं वो मेंस की तैयारी में लग जाए। जो साठ प्लस से नीचे हैं वो बॉर्डर लाइन पे कहे जा सकते हैं, लेकिन जो साठ प्लस हैं उनको मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए, ठीक है।
तो बीसी कैटेगरी का आपने कट ऑफ देख लिया है 115 से 120 और 65 से 70। वहीं पे अगर ईबीसी की बात करेंगे तो 104 से 108। और मैंने पहले भी आप लोग को बता चुका हूं कि जो कट ऑफ का जो मार्जिन है वो प्लस माइनस टू हो सकता है। और बीसी, ईबीसी महिला का 60 से 65, वहीं एससी मेल का 95 से 100 और महिला का 60 से 65, एससी का, एसटी का जो है 105 से 10 और महिला का 62 से 68। वहीं पे, वहीं पर अगर बात करें बीसी महिला का, तो बीसी महिला का, बीसी महिला मतलब बीसी लेडीज का 64 से 68 के बीच कट ऑफ जाने का अनुमान है। तो ये अनुमान मैंने पोल के आधार पर लगाया है। प्रारंभिक अनुमान से लगभग 10 मार्क्स का डिफरेंस है, ठीक है, प्रारंभिक अनुमान से लगभग 10 मार्क्स का डिफरेंस है। तो ये अनुमान जो है पोल के आधार पर है और आप लोग के ओपिनियन के आधार पर है, तो डेफिनेट रूप से सटीकता के काफ़ी करीब है। अब आप लोग अगर इस मार्क्स के अंदर हैं तो मेंस की तैयारी में जी जान से लग जाइए। मेंस की तैयारी हमारे साथ अगर करना चाहते हैं तो हमारे कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है, हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें जो भी कोर्स है उसके साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों हमें पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो।